सब्सक्राइब है जिसके पास में भी पहले से ही एनेस है एक से साथ है एनेस दो सो है तो भाई वह एनेस चार्जों की ही तरफ जाएगा वाईली बजाज कमपनी ने अपनी पलसर एनेस 400Z को लाँच कर दिया है ये बाईक जो है एक परफॉमेंस सेंट्रिक बाईग है तो भाई इसकी परफॉमेंस के बारे में कैसे पता लगेगा इसको चला कर ही मैं बहुत ही यादा एक्साइटेड हूँ आज मैं इस बाई की राइड करने वाला हूँ इस बाई के साथ में जो भी मेरा राइडिंग एक्स्प्रियेंस रहेगा वो मैं आपके साथ में शेर करूँगा वीडियो काफी जादा स्पेसल है बिना इस क्रिप की ये पूरा जर कलर यह भी कलर एल्टीमेट लग रहा है यह है इसका ब्लैक कलर फर्स्ट टाइम पल्सर सीरीज में इन्होंने हजाड लैंड दिये हैं फ्रेंट में यूएश्डी सस्पेंशन मिलते हैं इस बाइक में डूल चैनल एबिस मिलता है फ्रेंट में 320 mm का डिस्क ब्लेकिंग सिस्ट क्लिश्टर के साथ मैं है यह देखिएगा और मिटर अभी 120 है मैं इसको चलाने वाला हूं कि इसकी एरी नेविगेशन की इसको अपरेट करने के लिए यह चार्जिंग पोर्ट दिया है हजाल लाइट बटन दिया है वाई के स्टार्ट करने के लिए डेडिकेट देखिए रहा हूं और जो कि आपके साथ में सेयर करूंगा लिवर्स को मैंने अपने साथ सेट कर लिया है वाइप पर कि कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो कर दो कर दो कर दो वाइज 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 अज लुट दिवेड़ यहां की बात बहुत अधर हैं अभी मैं एक पूर हंडड़ जी से अभी गयर पर इसकी टॉपिस्ट चेक करता हूं पॉर्ष क्यार पर यह बिल्कुल जीरो तो भई अब हम निकल दिये हैं यहां से आएक आगे अपने हाथ में मैं यहां पर एक नोटिस कर रहा हूं सबसे पहले तो कि जो इसमें कंपरी ने मीटर दिया है इसमें दो डिस्प्ले लगा कर दी है एक तो यह बाला तो कलर्ड़ पीडर है ठीक है है तो अभी डार्यट संट पर रही है इसमें इसमें थोड़ा सा फोकस अरके मुझे देखना पड़ रहा है उसके बाद मैं इस पर भी देख पा रहा हूं इधर उपर साइड में ही कंप्री ने वे चार्जिंग पोड दे दिया है जिसकी साइता से हम अपने स्मार्टपून को चार्ट कर सकते हैं अभी हम जा रहे हैं यहां से चाकन से लुनावला नॉन स्टॉप पाइक का बियेवियर तो मैंने जान लिया है क्योंकि है मैंने इसको ट्रेक पर चला लिया भी अब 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 निकाल दी जित्री उत पर निकल सकती थी 153 के राउंड निकली है वो आर्वियम की अगर बात की जाए तो भाई इसका डिजाइन जो है कापी यादा स्कूर्टी रखा है कमणी ने पूर्थ ग्यार पर भी यह देखिए लो आर्वियम पर इसली चल रही है गाड़ी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि लगवग मैंने इससे 10 km का ट्रैक किया है वाई 120 था 130 हो गया है कि अगर बात की जाए तो भाई इसमें क्लिप ओन हैंडल बार नहीं है सिंगल हैंडल बार दिया गया है लेकिन यह रीडिजाइन है बजाज की तरफ से कि पोजीशन इससे काफी सही बन रही है क्लच की अगर बात की जाए तो भाई ना तो ज्यादा हाई है और नहीं ज्यादा लाइट है ठीक है बलकिन की जो N160 की क्लच है वो मुझे बहुत ज्यादा लाइट लगी है मैं एक दम से बाड़ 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 करके नहीं बोल र पराने वीडियो भी देखे हैं पराना रिप्यू भी मैंने कई भैक्स का किया हुआ है तो जब जब जासा टाइम होता है उससाफ से रिव्यू करते हैं अभी एक दम आपके साथ मैं सब कुछ सेयर कर रहा हूं जो जो पील करता चला जारूं भाई आपके एक लाग पचाती यहार रुपे लग रहे हैं तो क्या वो सही जगर लग रहे हैं यह बताना हमारा काम है कंपनी ने हम पर भरोसा किया है जिसे हम आप तक सही नॉलिज पहुचा सके तो उसी तरीके से पहुचाएंगे ना कि बढ़ बढ़ करके कुछ भी वेट कि अगर बात की जाए तो इसका सब्सक्राइब है 174 kg 400cc की यह बाइक है लेकिन मुझे इतना जादा इसका बेट नहीं लगा है जो यह मुझे परिशान कर सके इरिटेट कर सके ऐसा बिल्कुल भी है कि बैलेंस इसका काफी अच्छा किया है सब्सक्राइब कर बात की जाए तो इस बाइक में सब्सक्राइब कर दे रहे हैं एक चीज मैं जरूर करना चाहूंगा अभी थर्ड ग्यार पर चल रही है और फोटी की स्प्रीड पर है कि मुझे इसके हंडल पार हलके से वाइब्रेशन फील हुए है जिसकी वजह से इसने मुझे थोड़ा से एरिटेट किया है अब यह ची पैक जरूर दूंगा ब्रैंड को मुझे इस में थोड़े से वाइब्रेशन फील हुए है इसके हैंडल पर यहां पर पैरोपर वाइब्रेशन मुझे बिल्कुल भी फील नहीं हुए इस बाइक में 17 इंचिस के अलोई वील आफर किये गए हैं प्रेंट में 110 सेक्शन का ट् इस बाइक में फस्ट टाइम बजाज ने है अजार लाइट का फीचर दिया है अपनी किसी भी बजाज की वाइक में तो इसके डेडिकेटेड हैडलाइट को कंट्रोल करने के लिए स्विच और यह देखो भाई हैडलाइट हूंती इस वजह से इसकी प्राइटनेट अब तो भाई मज़े ही आ गया है बहुत अच्छे से बिस्बल हो रहा है मैं उतने पर भी स्टेस्पाइट तो यह तो सौने पर स्वागा वाली बात होगी कि अगर बात की जाए तो भाई इस बाइक में ट्रीटन के लिए है इंजन की अगर बात की जाए 373cc का सिंगल स्लेंडर लिक्रीड कूल पीजिक्स एपाई फॉर इस्टॉक फोर वाल्व पजाज कंपनी का वही डॉमिनार वाला सेम इंजन दिया है लेकिन ट्यून किया गय सब्सक्राइब की और इसका में टॉर्क है 35 न्यूटन मूटर का खड़े में तो कर सकते हैं कोई भी दिकत वाली बात नहीं है और उसके बाद में इस सेट वाला बटन वेकल इंफॉमिशन यह राइड मोड और यह स्टीर मोड आ गए लेकिन अपर लगाने के लिए पर भी हम इसको अफ्रोड में लगा सकते हैं इस बैक में टोडल 6 गेर मिलते हैं तो फोई भी कभी नहीं होने वाली है ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो नहीं है बैकने में लेकिन सॉट्ट उतनी ज्यादा नहीं है आपी ठीक्टाक इस विलता है बैटने के ल अगरेंग पॉजिशन भी कफी अच्छी बनती है अगरें बजाज की पाइक जो है इंडिया में क्यों इतनी जादा पॉपुलर है फज्जर सीरीज को क्यों इतनी जादा पसंद किया जाता है अगर उनकी कीमत जिस कीमत पर वह लॉंच करते हैं वह अल्टीमेट है हर कोई उसको अपबॉर्ड कर सकता है थिल ले सकता है पैता डिजाइन ले सकता है और वैल्यूफर मनी वाइक इनकी होती है सर्विस अच्छी मिलती है जैसे कि यही देखे एक बार फिर से नौने साबिस कर दिया एक एक लाख पचासी अजार रुपए नौने इसके कीमत रखी है अन्रोड आसे आती है आपको 20 के आसपास मिल जाएगी बहुत ही जल्ली आपको नर्दी की सोरूम पर भी देखने को मिल जाएगी वहां से आप कि हाँ कमणी ने सही क्लिम किया है कोई भी फेक उन्होंने प्रॉमिस नहीं किया है 28 30 के असपास तो आराम से यह निकाल करते हैं इसको मैं पचास किलो मेटर से भी ज्यादा चला चुका हूँ हूँ तो इस बाइक ने मुझे अपने बारे में बहुत कुछ बता दिया है मैं मैंने बहुत कुछ फील कर लिया है इसके साथ में आपके साथ में मैं अब सेयर करता हूँ जैसे कि इस बाइक का जो थ्रॉटल है इनिश्यल जो एक्सपिरियेंस है बहुत लाजवाब है भाई एक्तम से बाकती है एक्तम से और अगर हाइंड गेर पर है लोर आर्पियम पर है तब भी यह बाइक जो है बिल्कुल भी परिशान नहीं करती है बहुत अच्छा रिस्पांस देती है अब मैं इसको और चलाता हूँ फिर आपके साथ में अपने सब्सक्राइब करता हूँ कुछ लोग कह रहे हैं कि जब बजाज के पास में डॉमिनार थी चार सो सीची में और से मिंजन एनेस में भी दिया तो एनेस चार्सों क्यों अब इसका रप्लाइब में आपको एक छोटे से से संटेंस में देना चाहूगा जहां तक मैं समझ पारा हूं इसच को लोग क्या समझ रहे हैं बजाज क्या कहरा है वो एक अलग बात है बैड़ को जो लोग भी भी ट्रबॉसर सीची के बाइक लेते है कि साटज सीलेक लेत है ठीक है तो वाला बंदा जो है वह भाई डॉमिनार पर नहीं जाएगा उसका रीजन है कि जो 160 की पाइक है वो लगबग एक लाग सतर हजार रुपए के आसपास मिल जाती है यूस्टी सस्पेंशन में इनकी सब्सक्राइब अपाचे फूर वी डॉल चैनल एबिस के साथ में लगबग एक सतर के आसपास मिल जाती है तो भाई डॉमिनार की जो कीमत है वह दो लाग से उपर है ठीक है और एक सूरूम और उसमें भी लगबग 30,000 रुपए के आसपास और डॉन कर दो तो वह और कीमत और लगबग 25 से 30,000 रुपए आप अन रोड आधियाते मानगे जीए 220 मतलब जो वंदा एक लाग सतरह जार रुपए खर्च कर रहा है वो 210,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 भी खर्च इसली कर सकता है अगर वो अपडेट करना चाहता है और बड़े सेग्मेंट में आना चाहता है तो वहाँ पर यह भाइक जो है टार्गेट कर रही है और दूसरा जिसके पास में भी पहले से ही एकसे साथ है एकसे साथ है एनेस दोसो है तो भाई वो एनेस चारजों की ही तरफ जाएगा डॉमेनार की तरफ वो नहीं जाएगा कि डॉमिनार एक अलग सेग्मेंट हो जाता है बिलको ललक यह वाला सेग्मेंट इनका खाली ता बजाज का इन्होंने इस सेग्मेंट को भर दिया है कि अब यह क्यों वाला जो सब्सक्राइब करता हूं कि आप समझ गये होंगे यह जो है चड़ाई पर भी इसलिए चड़ जाती है कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है कि अब प्रोड भी इससे काफी जवर्दस हो जाती है कि अल्टीमिक कि यह दे कि यह कि अब बाती है अब इधर हम काफी उपर आ गए है कि और उपर जा रहे है कि उपर से न जा रहा आई ये भाई अब इस बाइक का टने ग्रेडियस चेक करते हैं कुछ इतनी चौणी रोड है देखते हैं क्या एक वाल में यह टर्न हो जाती इतनी जगह में इतनी सी जगह में यह टर्न हो गई और इसमें बिल्कुल भी परिशाम नहीं किया वह तर्ने में और भी जादा मज़ें आ रहे हैं यह देखो कि यह पैदल आने में तो उपर बहुत मुस्किल होएगी कि यह देखो कि मैंने क्लेच ले रखी है बाइक बिल्कुल फ्री है और स्पीड देखो कितनी स्पीड हो गई कि सिक्स्टी कि अधर से उतार रहे हैं उतार देमें यह देखो स्पीड हो गई इसकी को भाई 65 कि तो यह फैनली हम पहुंच गए है अपर डेक रिशॉर्ट तो यहां पर ही तो अपनी पाइक जो है पार्क करनी है कि अपर अच्छी लोकेशन चुनी है बजाज में हर तरीके से इनों ने अपनी एन्स-400 की टैस्टिंग जो है हम सभी से करा दिए देखो उपर से विए करना कजब भी हो कि अल्टी में अज़िए कि अज़िए कर दो अज़िए कर दो चड़ते जाओ चड़ते जाओ और देखो पाइक जो है थर्ड करेंशन की एक निकाल देता है कि अल्यों मैं पूरक लेट होगी तरफ से इस विप्र से कि अभी और जान है है कि अब पूल होना है तर्था है कि अच्छा पर ही चल वेदार लेगाते हैं कि अच्छा पहले आम ही आगा है भाई कि अच्छा आई आपको पने वाते ताहूं मैंने इससे कहये गाइट कर ली है और मैंने इस से नौनक्तुफ आट की है नाे श्छाक न 앞에 के लिए लगबत स्काजिक त्रोल इसको मैंतर Ne Renaissance pec लाया उसके चलाए इस आपने वारे में बहुत कुछ बता दिया है और बहुत सारी चीजें जो है आपके साथ में मैं सेयर भी कर चुका हूँ आईए बात कर लेते हैं फाइनल वर्डिट की कि भाई आपको इस बाइक की तरफ जाना चाहिए या फिन नहीं जाना चाहिए परफॉमेंस सेंटर के ये बाइक है तो भाई no doubt इस बाईक ने परफॉमेंस जो है भर भर के बरी हुई है जो कि आप इससे निकाल सकते हो कहीं पर भी इस बाइक में टोटल चार राइडिंग मोर्ड मिलते हैं जो कि वाकई में काम के हैं और काफी अच्छा response इससे मिलता है night में मैं इससे ride नहीं कर पाया नहीं तो मैं इसकी headlight भी test करता इस bike में 1000 light का feature मिल जाता है जो कि वाकई में काफी जाधा अच्छा हो जाता है riders के लिए and overall इस bike को मैं आपको 100% recommend करता हूँ तो दोस्तों बास फ्लाल के लिए स्टूडियो में तना ही मुझे उम्मीदर वीडियो आपको पसंद आई होगी फटापट से like कर दो maximum maximum share कर दो अगर आपका कोई भी सवाल कोई भी सुजाबो comment करने ना भूलीगा और अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है